नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Current Affairs का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक बदले गए नाम को लेकर आए हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं दोस्तों कि हाल ही में कुछ संस्थानों के नाम बदले गए हैं, कुछ शहरों के नाम बदले गए हैं, कुछ रेलवे स्टेशन के नाम बदले गए हैं, कुछ एयरपोर्ट, कुछ द्वीपों एवं बंदरगाहों के नाम बदले गए हैं, तो कुछ सुरंगों के नाम बदले गए हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बदले गए नामों से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं आपके एग्जाम में, उन सभी क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करेंगे। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हों, हर एग्जाम में इस टॉपिक से दो क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, इसलिए वीडियो को शुरू से लगाकर लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों फटाफट से शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संस्थान का नाम बदलकर स्वर्गीय मनोहर पारिकर के नाम पर रखा गया? तो देखिए दोस्तों, रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान जो है इसका नाम बदलकर स्वर्गीय मनोहर पारिकर के नाम पर रखा गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और सभी फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहले इसका नाम क्या था? तो पहले इसका नाम था I D S A. इसका फुल फॉर्म होता है institute for defence studies and analysis, और हिंदी में इसको रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान कहा जाता है, ठीक है। और अब इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो M P I D S A कर दिया गया है। केवल एम पी यानी कि मनोहर पारिकर शब्द जोड़ा गया है। अब इसका नाम रहेगा Manohar Parrikar institute for defence studies and analysis. Hindi में इसको कहा जाएगा मनोहर पारिकर रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान। यदि हम बात करें इस संस्थान की स्थापना की, तो इसकी स्थापना की गई थी 1965 में। इसका जो हेडक्वार्टर है ये न्यू दिल्ली में स्थित है। और दोस्तों इसका नाम जो है मनोहर पारिकर के नाम पर रखा गया है। तो जो मनोहर पारिकर हैं ये 2014 से लेकर 2017 तक हमारे देश के रक्षा मंत्री रहे हैं और ये गोवा के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, ठीक है। और हाल ही में मार्च 2019 में कैंसर की वजह से इनका निधन हो गया। तो जो फेमस पर्सनालिटी होती हैं इनकी निधन होते हैं तो ये पूछा जाता है, ठीक है, कि ये कौन थे। तो ये 2014 से 2017 तक हमारे देश के रक्षा मंत्री रहे थे और ये गोवा के सीएम भी रह चुके हैं। नेक्स्ट नंबर सेकंड क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान, इसको शॉर्ट में एनआईएफएम कहा जाता है। तो एनआईएफएम का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, जो एनआईएफएम है इसका फुल फॉर्म होता है national institute of financial management. इसको हिंदी में राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान कहा जाता है। इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ तिरानवे में। इसका जो हेडक्वार्टर है ये फरीदाबाद में स्थित है, ठीक है। और देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इसका नाम बदलकर जो है अरुण जेटली के नाम पर रख दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का वी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसमें भी केवल अरुण जेटली शब्द जोड़ा गया है, बाकी की national institute of financial management जो है सेम रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस अंतर्राष्ट्रीय संस्थान का नाम बदल दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो आई ए ए एफ है, जो आई ए ए एफ है इसका नाम बदल दिया गया है। जो आई ए ए एफ है, इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ एथलेटिक, ठीक है। और इसका जो नाम है अब ये वर्ल्ड, वर्ल्ड एथलेटिक रख दिया गया है, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो मोनाको में इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट जो है इसका नाम बदलकर रखा गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। श्यामा प्रसाद मुखर्जी के बारे में हमें डिटेल जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों, जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी हैं यह एक प्रसिद्ध राजनेता, शिक्षाविद और बैरिस्टर थे, ठीक है। ये पंडित जवाहरलाल नेहरू की सरकार में उद्योग व आपूर्ति मंत्री रह चुके हैं और इन्होंने ही उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ की स्थापना की थी, ठीक है। भारतीय जनसंघ के संस्थापक पूछे पूछे जाते हैं तो कौन है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी हैं, ठीक है। और इन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ की स्थापना की थी, जो आगे चल के भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी पार्टी बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, मांडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या हो गया है? दोस्तों मांडुआडीह रेलवे स्टेशन जो है इसका नाम बदलकर हो गया है बनारस जंक्शन। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और ये कहाँ पर स्थित है? तो ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि नौगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो नौगढ़ रेलवे स्टेशन है इसका नाम बदलकर कर दिया गया है सिद्धार्थ नगर रेलवे स्टेशन। और ये कहाँ पर स्थित है? तो ये रेलवे स्टेशन भी उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, हबीबगंज रेलवे स्टेशन जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है, ठीक है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है और इसका नाम बदलकर अटल बिहारी वाजपेयी रेलवे स्टेशन रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। कह रहा है कि हाल ही में मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? दोस्तों मुगल सराय रेलवे स्टेशन, ठीक है, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये भी उत्तर प्रदेश में स्थित है और इसका नाम जो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन रखा गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कह रहा है कि किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर doctor M G Ramachandran central railway station रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, जो चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन है, जो चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन है, इसका नाम बदलकर doctor M G Ramachandran central railway station रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि किस राज्य ने अपने तीन मेट्रो स्टेशनों के नाम बदले हैं? तो देखिए दोस्तों, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से तीन फैक्ट हमें पता चलेंगे। तो देखिए दोस्तों, जो तमिलनाडु राज्य है, जो तमिलनाडु राज्य है, इसने जो है तीन मेट्रो स्टेशन के नाम बदलकर पूर्व प्रसिद्ध मुख्यमंत्रियों के नाम पर रखे हैं, ठीक है। जो पहला रेलवे स्टेशन है उसका नाम है अलंदूर रेलवे स्टेशन और उसका नया नाम रखा गया है अरगनर अन्ना अलंदूर मेट्रो स्टेशन। दूसरा जो मेट्रो स्टेशन है इसका नाम है सेंट्रल मेट्रो स्टेशन और उसका नया नाम रखा गया है Puratchi Thalaivar M G Ramachandran metro station. और तीसरा मेट्रो स्टेशन है C C M B T metro station, उसका नाम रखा गया है Puratchi Thalaivi doctor Jayalalithaa C M B T metro station. ठीक है, तो याद रखना है तमिलनाडु ने अपने तीन मेट्रो स्टेशनों के नाम जो हैं ये पूर्व और प्रसिद्ध मुख्यमंत्रियों के नाम पर रखे हैं, तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि महाराष्ट्र सरकार द्वारा मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है। देखिए दोस्तों, जो मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन है इसका नाम रख दिया गया है नाना शंकर सेठ स्टेशन। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका नाम नाना शंकर सेठ के नाम पर क्यों रखा गया? क्योंकि नाना शंकर सेठ के सहयोग से ही मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि भोपाल मेट्रो का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है। देखिए दोस्तों, जो भोपाल मेट्रो है इसका नाम बदलकर कर दिया गया है राजा भोज मेट्रो। क्या? राजा भोज मेट्रो कर दिया गया है। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, इनमें से किस ट्रेन का नाम बदलकर वंदे भारत एक्सप्रेस रखा गया है? तो दोस्तों वंदे भारत एक्सप्रेस जो है ये ट्रेन 18, ठीक है, ट्रेन 18 का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? वंदे भारत एक्सप्रेस रख दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mumbai Nagpur super communication expressway का नाम बदलकर किसके नाम पर रखने की घोषणा की गई? तो देखिए दोस्तों, Mumbai Nagpur super communication expressway का नाम बदलकर बाला साहब ठाकरे के नाम पर रखने की घोषणा की गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बाला साहब ठाकरे कौन है? तो बाला साहब ठाकरे आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये शिवसेना के संस्थापक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? तो देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय का नाम जो है ये बदलकर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भाषा विश्वविद्यालय करने की घोषणा की है। ठीक है, उर्दू, अरबी और फारसी तीन शब्दों को हटाकर केवल भाषा शब्द जोड़ा गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, फैजाबाद का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, जो फैजाबाद शहर है इसका नाम बदलकर अयोध्या रखा गया है। ठीक है, एक्चुअल में जो फैज़ाबाद है ये उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है। ठीक है, और इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो अयोध्या रखा गया है। ठीक है, इसी प्रकार से यदि हम बात करें इलाहाबाद की, तो इलाहाबाद का नया नाम क्या है? तो इलाहाबाद का नया नाम है प्रयागराज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल टीम दिल्ली डेयरडेविल्स का नया नाम क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, आईपीएल की जो टीम है दिल्ली डेयरडेविल्स, इसका नया नाम रखा गया है दिल्ली कैपिटल। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि दिल्ली के औरंगजेब रोड का नया नाम क्या रखा गया है? तो दिल्ली का जो औरंगजेब औरंगजेब रोड है इसका नाम रखा गया है कलाम रोड। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है कि हाल ही में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नया नाम क्या रखा गया है? तो दोस्तों बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो अभियान है इसका नया नाम रखा गया है बदलाव। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों जो बदलाव है इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है। इसका फुल फॉर्म होता है बेटी आपकी धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी, ठीक है। और देखिए दोस्तों जो अभियान है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, यदि आपसे पूछा जाए कि इसकी शुरुआत कब की गई थी तो 22 जनवरी 2015 को, ठीक है। 22 जनवरी 2015 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस अभियान की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने रोहतांग सुरंग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? दोस्तों जो रोहतांग सुरंग है इसका नाम बदलकर हो गया है अटल सुरंग। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। मनाली को लेह से जोड़ने वाली रोहतांग सुरंग का नाम अब क्या हो गया है? तो अटल सुरंग हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में चेनानी नासरी सुरंग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों जो चेनानी नासरी सुरंग है इसका नया नाम जो ये हो गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये जो चेनानी नासरी सुरंग है ये जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है। और इसकी यदि हम लंबाई की बात करें तो 9.2 किलोमीटर जो है इसकी लंबाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, सुरत स्वच्छ भारत अभियान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों स्वच्छ भारत अभियान जो है इसका नया नाम रखा गया है सुंदर भारत अभियान। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और स्वच्छ भारत अभियान जो है इसकी शुरुआत पूछी जाती है, कोई भी अभियान हो हर अभियान की शुरुआत जरूर जरूर पूछी जाती है। तो इसकी शुरुआत हुई थी 2 अक्टूबर, ठीक है, आपको डेट भी याद रखना है, 2 अक्टूबर 2014 को इस अभियान की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों जो व्हीलर द्वीप है इसका नाम बदलकर कर दिया गया है एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये जो व्हीलर द्वीप है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि अंडमान निकोबार के रॉस द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हाल ही में अंडमान निकोबार के तीन द्वीपों के नाम बदले गए हैं, ठीक है। अंडमान निकोबार के हाल ही में तीन द्वीपों के नाम बदले गए हैं। जो रॉस द्वीप है इसका नाम जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा।
और दूसरा द्वीप है द्वीप है हेवलॉक द्वीप, ठीक है, इसका जो नाम है ये स्वराज द्वीप रखा गया है। और जो नील द्वीप है इसका नाम जो है ये शहीद द्वीप रखा गया है। तीनों द्वीप कहाँ के हैं? तो तीनों द्वीप जो हैं ये अंडमान निकोबार के हैं और तीनों को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में साबरमती घाट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, साबरमती घाट साबरमती आश्रम से आपको याद रखना है कि ये गुजरात में स्थित है, ठीक है। और जो इसका नाम है ये रखा गया है अटल घाट। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, पंजाब का राष्ट्रीय राजमार्ग 703 ए ए का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, पंजाब का राष्ट्रीय राजमार्ग 703 ए ए जो है इसका नाम बदलकर गुरु नानक देव मार्ग रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो गुरु नानक देव हैं ये सिख धर्म के संस्थापक थे और पहले गुरु भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा कि हाल ही में बोगीबील पुल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो बोगीबील पुल है इसका नाम जो है अटल सेतु कर दिया गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये जो पुल है ये असम राज्य के डिब्रूगढ़ में ब्रह्मपुत्र नदी पर बनाया गया है। कहाँ पर? असम राज्य के डिब्रूगढ़ में। और कौन सी नदी पे? तो ब्रह्मपुत्र नदी पे ये पुल बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि हरियाणा के गुड़गांव और मेवात शहरों के नाम क्रमशः क्या रखे गए हैं? तो देखिए दोस्तों, हरियाणा का जो गुड़गांव शहर है इसका नाम तो आपको पता है, इसका नाम रखा गया है गुरुग्राम, ठीक है। लेकिन जो मेवात शहर है इसका नाम भी आपको पता होना चाहिए, तभी तो आप आंसर सही कर पाएंगे। तो मेवात शहर का नया नाम रखा गया है नूह। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नया रायपुर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो नया रायपुर है इसका नाम बदलकर कर दिया गया है अटल नगर। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय, इसको शॉर्ट में एम एच आर डी कहा जाता है, तो इसका नया नाम क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नया नाम शिक्षा मंत्रालय रखा गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और वर्तमान में केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन है? तो जो रमेश पोखरियाल हैं ये वर्तमान में केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, इसी क्रम में आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो दोस्तों, जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग जो है इसका नया नाम रखा गया है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। और इस मिनिस्ट्री के मिनिस्टर कौन बनाए गए हैं? तो गजेंद्र सिंह शेखावत बनाए गए हैं। कौन? गजेंद्र सिंह शेखावत जो हैं इस मिनिस्ट्री के मिनिस्टर बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा कि हाल ही में औरंगाबाद हवाई अड्डे का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो दोस्तों, औरंगाबाद हवाई अड्डा जो है इसका नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज के नाम पर रखा गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और जो औरंगाबाद हवाई अड्डा है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि बरेली एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो दोस्तों जो बरेली एयरपोर्ट है इसका नया नाम रखा गया है नाथ नगरी एयरपोर्ट। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि कानपुर के चकेरी एयरपोर्ट का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया गया है? तो देखिए दोस्तों जो कानपुर का चकेरी एयरपोर्ट है इसका नाम जो है गणेश शंकर विद्यार्थी के नाम पर रखा गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है आगरा एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो दोस्तों जो आगरा एयरपोर्ट है इसका नाम बदलकर रखा गया है दीनदयाल उपाध्याय एयरपोर्ट। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है हाल ही में झारसुगुड़ा हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो दोस्तों जो जो झारसुगुड़ा हवाई अड्डा है इसका नाम बदलकर रख दिया गया है वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो ये ओडिशा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है किस हवाई अड्डे का नाम बदलकर महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डा रखा गया है? तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो अगरतला हवाई अड्डा है, जो अगरतला हवाई अड्डा है इसका नाम बदलकर महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डा रखा गया है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और ये हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो ये त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है गोरखपुर एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों जो गोरखपुर एयरपोर्ट है इसका नाम बदलकर महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस बंदरगाह का नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों जो कांडला बंदरगाह है इसका नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है। और कांडला बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो ये गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है, ठीक है। ये गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो दोस्तों जो फिरोज शाह कोटला स्टेडियम है इसका नाम जो है अरुण जेटली स्टेडियम रखा गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो ये स्टेडियम जो है ये दिल्ली में स्थित है, ठीक है। और स्टेडियम, ये जो स्टेडियम है इस स्टेडियम में एक पवेलियन है, ठीक है। और इस पवेलियन का नाम जो है विराट कोहली के नाम पर रखा गया है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है इकाना अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो दोस्तों इकाना अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम जो है सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये कहाँ पर स्थित है। तो ये स्थित है लखनऊ में, ठीक है। ये लखनऊ में स्थित है और इसका नाम जो है अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम रखा गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्मार्ट ग्राम योजना का नाम आर एस पाटिल के नाम पर रखने की घोषणा की है?
तो दोस्तों स्मार्ट ग्राम योजना जो है इसका नाम आर एस पाटिल के नाम पर रखने की घोषणा की है महाराष्ट्र राज्य ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आर एस पाटिल कौन है? तो जो आर एस पाटिल हैं ये महाराष्ट्र के पूर्व सीएम हैं, ठीक है। और यदि हम बात करें महाराष्ट्र के वर्तमान सीएम कौन है तो उद्धव ठाकरे हैं। और महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? तो मुंबई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू नगर निगम ने जम्मू विश्वविद्यालय का नाम बदलकर किस महाराजा के नाम पर रख दिया है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जम्मू नगर निगम ने जो जम्मू विश्वविद्यालय है इसका नाम बदलकर महाराजा गुलाब सिंह के नाम पर रख दिया है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब जो जम्मू विश्वविद्यालय है इसको जो है महाराजा गुलाब सिंह विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। और हम जान लेते हैं कि महाराजा गुला गुलाब सिंह कौन थे। तो देखिए दोस्तों, ये जो है ये डोंगरा वंश के संस्थापक थे, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि डोंगरा वंश के संस्थापक कौन थे, तो महाराजा गुलाब सिंह थे। और यदि हम बात करें कि ये जम्मू कश्मीर के सम्राट कब बने थे, तो 1846 में ये जम्मू कश्मीर के सम्राट बने थे और ये पहले सम्राट बने थे जम्मू कश्मीर के, ठीक है। ये भी आपको पता होना चाहिए कि जम्मू कश्मीर के पहले सम्राट बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि केंद्र सरकार ने प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर क्या रख दिया है? तो दोस्तों जो प्रवासी भारतीय केंद्र है इसका नाम जो है सुषमा स्वराज भवन कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये कहाँ पर स्थित है? तो ये जो है ये नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि इंडियन रेलवे ने रेलवे सुरक्षा बल यानी कि आरपीएफ का नाम बदलकर निम्न में से क्या रख दिया है? तो देखिए दोस्तों, जो आरपीएफ है इसका नाम बदलकर कर दिया गया है भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसको इंग्लिश में क्या कहा जाएगा? तो इसको इंग्लिश में कहा जाएगा I R P F S, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? तो Indian railway protection force service जो है इसका फुल फॉर्म होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जम्मू में सिटी चौक का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जम्मू का जो सिटी चौक है इसका नाम भारत माता चौक रखा गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसको हम कैसे याद रख सकते हैं? तो देखिए दोस्तों, जो भारत माता हैं, जो भारत माता की मूर्ति या प्रतिमा है वो कहाँ पर लगाई जाती है? तो सिटी के बीचों बीच लगाई जाती है, ठीक है, सिटी के बीचों बीच लगाई जाती है। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं कि जो सिटी चौक है इसका नाम भारत माता के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। इसी क्रम में एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि जम्मू कश्मीर में स्थित सर्कुलर चौक का नया नाम क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, जो सर्कुलर चौक है इसका नाम जो है अटल चौक रखा गया है, ठीक है। इसको आप कैसे याद रख पाएंगे? तो देखिए दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि जो अटल जी हैं ये जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा फेमस और कद्दावर नेता थे। तो ये जब जनता से वोट मांगने जाते थे तो एक सर्किल लगाकर, एक चक्कर लगाकर जनता से वोट मांगते थे, ठीक है। सर्कुलर चक्कर यहाँ से आप याद रख सकते हैं कि जो सर्कुलर चौक है इसका नाम अटल जी के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, लखनऊ के हजरतगंज चौराहे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है?
तो दोस्तों जो लखनऊ का हजरतगंज चौराहा है इसका नाम जो है अटल चौक रखा गया है, ठीक है। इसका नाम भी क्या रखा गया है? इसका नाम भी अटल चौक रखा गया है, कंफ्यूज आपको नहीं होना है। और ये कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश के लखनऊ जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा कि प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नया नाम क्या रखा गया है? दोस्तों जो प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन है इसका नया नाम रखा गया है सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये मेट्रो स्टेशन कहाँ पर स्थित है? तो ये न्यू दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, दिल्ली के बाबर रोड का नया नाम क्या हो गया है? तो देखिए दोस्तों जो दिल्ली का बाबर रोड है इसका नाम जो है 5 अगस्त मार्ग कर दिया गया है, ठीक है। इसका नाम क्या कर दिया गया है? 5 अगस्त मार्ग कर दिया गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि विश्व के सबसे बड़े मोटेरा स्टेडियम का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो देखिए दोस्तों जो मोटेरा स्टेडियम है सबसे पहले तो आपको यहाँ से याद रखना है कि विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है, ठीक है। और ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है गुजरात के अहमदाबाद में, ठीक है। गुजरात के अहमदाबाद में ये स्थित है और इसका नाम जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, अयोध्या बस स्टॉप स्टॉप का नया नाम क्या हो गया है? तो दोस्तों अयोध्या बस स्टॉप जो है इसका नया नाम अयोध्या धाम कर दिया गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, इलाहाबाद जंक्शन का नया नाम क्या हो गया है? तो जो इलाहाबाद जंक्शन है इसका नया नाम हो गया है प्रयागराज जंक्शन। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, हरियाणा के अंबाला बस स्टैंड का नाम बदलकर क्या हो गया है? तो जो हरियाणा का अंबाला बस स्टैंड है इसका नया नाम सुषमा स्वराज कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अंबाला बस स्टैंड जो है ये हरियाणा के अंबाला शहर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्नाटक सरकार ने हैदराबाद कर्नाटक क्षेत्र का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो देखिए दोस्तों कर्नाटक सरकार ने हैदराबाद कर्नाटक क्षेत्र का नाम बदलकर कल्याण कर्नाटक क्षेत्र कर दिया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेश सेवा संस्थान का नाम बदलकर क्या हो गया है? तो देखिए दोस्तों जो विदेश सेवा संस्थान है सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये कहाँ पर स्थित है। तो ये दिल्ली में स्थित है, ठीक है। और इसका नाम जो है सुषमा स्वराज विदेश सेवा संस्थान हो गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि उद्योग नीति एवं संवर्धन विभाग, इसको शॉर्ट में DIPP कहा जाता है। तो DIPP का नया नाम क्या हो गया है? तो दोस्तों DIPP के बारे में हम जान लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है department of industrial policy and promotion, ठीक है। हिंदी में इसको उद्योग नीति एवं संवर्धन विभाग कहा जाता है और उसका नया नाम जो है DPIIT हो गया है, ठीक है। DPIIT इसका नया नाम रखा गया है। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो डिपार्टमेंट for promotion of industry and internal trade इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। हिंदी में इसको उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग कहा जाता है। ये सारी बातें देखिए दोस्तों, आपको शॉर्ट में भी इसका नाम क्या चेंज हुआ है ये भी याद रखना है, ठीक है। और इंग्लिश में इसको क्या लिखेंगे क्या कहेंगे याद रखना है, हिंदी में क्या लिखेंगे क्या कहेंगे याद रखना है, क्योंकि भरोसा नहीं है आपको केवल हिंदी में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, शॉर्ट में भी केवल क्वेश्चन पूछा जा सकता है और आपको ऑप्शन में केवल इंग्लिश भी रखी जा सकती है। तो डिटेल में एक बार आप पढ़ लें, जब आपको क्वेश्चन मिलेगा तो आपको ये सारी चीज़ें याद आ जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर शहर का नया नाम क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश का जो सुल्तानपुर शहर है इसका नया नाम कुश भवनपुर रखा गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नया नाम क्या रखा गया है? दोस्तों छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है इसका नाम छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट रखा गया है। केवल इसमें महाराज शब्द जोड़ा गया है, ठीक है, केवल इसमें महाराज शब्द जोड़ा गया है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, शिमला का नाम बदलकर क्या हो गया है? तो देखिए दोस्तों, शिमला का नाम बदलकर हो गया है श्यामला। अच्छे से प्रोनाउंस कीजिए, शिमला का नाम क्या हो गया है? श्यामला हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, नासा ने वॉशिंगटन डीसी स्थित अपने मुख्यालय का नाम बदलकर किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए दोस्तों, नासा ने, नासा का जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये वॉशिंगटन डीसी में स्थित है, ठीक है। और इसका नाम जो है नासा ने चेंज करने की घोषणा कर दी है और इसका नाम जो है मैरी डब्ल्यू जैक्सन के नाम पर रखा जाएगा। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बारे में हम डिटेल जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसका नाम मैरी डब्ल्यू जैक्सन के नाम पर रखा जाएगा। तो मैरी डब्ल्यू जैक्सन कौन है? तो ये अमेरिका की फेमस इंजीनियर हैं, ठीक है। और जो नासा है ये क्या है? तो अमेरिका की एक स्पेस एजेंसी है। इसका फुल फॉर्म होता है national aeronautics and space administration, ठीक है। इसकी स्थापना होती है 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को। इसका हेडक्वार्टर जो है ये वॉशिंगटन डीसी में स्थित है, ठीक है। और इसी का जो है नाम बदलकर नासा ने मैरी डब्ल्यू जैक्सन के नाम पर रखने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ शहर का नया नाम क्या रखा गया है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का जो अलीगढ़ शहर है इसका नाम रखा गया है हरिगढ़। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कह रहा है कि जहाज रानी मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग जो है इसका नया नाम बंदरगाह जहाज रानी एवं जल मार्ग मंत्रालय रखा गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जहाज रानी मंत्रालय का नाम बदलकर बंदरगाह जहाज रानी एवं जलमार्ग मंत्रालय। इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे? तो ministry of ports shipping and waterways इसको कहेंगे। ये इसका नया नाम रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में एक चौराहे का नाम बदलकर डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन के नाम पर रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि पोलैंड देश है, ठीक है, पोलैंड देश का एक शहर है, उस शहर का नाम है ब्रोकला शहर, ठीक है। और ब्रोकला शहर में एक चौराहे का नाम जो है डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन के नाम पर रखने की घोषणा की गई है। अमिताभ बच्चन के पिताजी हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि नौगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर सिद्धार्थ नगर रेलवे स्टेशन रखा गया है। यह स्टेशन किस राज्य में स्थित है? दोस्तों जो नौगढ़ रेलवे स्टेशन है इसका नया नाम क्या हो गया है? तो सिद्धार्थ नगर हो गया है, ठीक है। और ये जो रेलवे स्टेशन है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का वी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्नाटक में स्थित हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो कर्नाटक का हावेरी रेलवे स्टेशन है इसका नया नाम जो है महादेवप्पा मेलारा रेलवे स्टेशन रखा गया है। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों अब हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम जो है महादेवप्पा मेलारा के नाम पर रखा गया है। तो इनके बारे में हम कुछ एक्स्ट्रा फैक्टों को देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, जो महादेवप्पा मेलारा हैं ये जो है हावेरी जिले के निवासी थे, ठीक है। और यह एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे और क्रांतिकारी थे। 18 वर्ष की आयु में इन्होंने महात्मा गांधी जी के साथ में दांडी मार्च में भाग लिया था, ठीक है। और देखिए दोस्तों, यहाँ से आपको एक और फैक्ट याद रखना है कि जो कर्नाटक का हुबली रेलवे स्टेशन है, ठीक है, इसका नाम भी बदला गया है और इसका नाम जो है सिद्धारूढ़ा स्वामी जी रेलवे स्टेशन रखा गया है। तो कर्नाटक के दो रेलवे स्टेशन आपको याद रखना है, एक तो हावेरी रेलवे स्टेशन, ठीक है, और हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम जो है महादेवप्पा मेलारा के नाम पर रखा गया है। और जो हुबली रेलवे स्टेशन है इसका नाम जो है सिद्धारूढ़ा स्वामी जी के नाम पर रखा गया है। तो ये सभी आपको याद रखना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। bharat me pahli baar या फिर भारत में बने प्रथम रिकॉर्ड पर टॉपिक जो है उस पर मैंने वीडियो बनाया है और वहीं से मैंने ये क्वेश्चन आपके लिए लिया है। इसका आंसर जो है आपको कमेंट करके बताना है। कह रहा है कि भारत का पहला प्लाज्मा बैंक कहाँ पर खोला गया, ठीक है। आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। यदि आप चाहें तो इस प्लाज्मा बैंक के बारे में कि इस प्लाज्मा बैंक में क्या किया जाएगा, ठीक है, या फिर जहाँ पर ये खोला गया है, जिस शहर में ये खोला गया है उस शहर के बारे में, या फिर उस शहर के राज्य के बारे में कि वहाँ के सीएम कौन है, वहाँ के गवर्नर कौन है, वहाँ के कैपिटल कौन है, वहाँ के मुख्य न्यायाधीश कौन है, या फिर जितने भी आपको डिटेल पता हो आप लिखें। लिखने के अपने अलग फ़ायदे होते हैं। देखिए आपको चीज़ें तो सभी पता हैं, ठीक है, आपके माइंड में सभी फैक्ट स्टोर हैं, लेकिन जब आप लिखने की कोशिश करते हैं तो जो फैक्ट, जो ज्ञान आपके अंदर भरा है, आपके दिमाग में भरा है, आप उसको एक बार री रिकॉल करेंगे, ठीक है। और रिकॉल करने के भी फायदे होते हैं।
जितनी चीज़ों को आप रिकॉल करेंगे वो चीज़ें आपको उतने लंबे समय तक याद रहेंगी। तो लिखने में आप कतई कंजूसी ना करें। तो thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ लाइक करके ही जाना। मैं बिना किसी बकवास के, मैंने बीच में एक भी बकवास नहीं करी है, तो बिना किसी बकवास के आपको अधिक पढ़ाने की कोशिश करता हूं, अधिक फैक्ट बताने की कोशिश करता हूं। तो वीडियो यदि अच्छा लगता हो तो लाइक करके जाना। जो भी आपके भाई बहन, आपके मित्र यार कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाना। और जो नए स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें, ताकि जब भी मैं कोई इसी प्रकार का इंपॉर्टेंट वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। और देखिए दोस्तों, इसी प्रकार के Current Affairs के जो ट्रेंडिंग टॉपिक हैं उन पर हम कंटिन्यू वीडियो बनाते रहते हैं। तो यदि आप चाहें तो हमारे पुराने वीडियो भी देख सकते हैं। प्लेलिस्ट को विजिट करके प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिलेगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो आप कहीं से भी हमारे पुराने वीडियो देख सकते हैं। Thank you दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपको किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।